अब राम का नाम इन्होंने इतना बर्बाद कर दिया, राम का नाम इन्होंने इतना बदनाम कर दिया कि जो सिया राम एक भगवान की कैटेगरी में आते थे, आज उनको इन्होंने आतंकवाद का नारा बनाकर सर्कुलेट कर दिया है। जहां पर आप जय सिया राम या जय श्री राम का नारा सुनते हैं तो अलर्ट हो जाते हैं कि कोई ना कोई मरने वाला है, किसी की मॉब लिंचिंग होने वाली है। अब इन्होंने टाइप टू अपना दूसरा पत्ता निकाला, अब इन्होंने निकाला कृष्ण लल्ला का पत्ता। अब ये मथुरा पर पहुंच चुके कि जिस तरह हमने उत्पात मचाया था अयोध्या में, अब हम मथुरा में मुसलमानों की जिंदगी हराम करेंगे, मथुरा की जो मस्जिद है उनको शहीद करेंगे और वहां पर कहेंगे कि नहीं, यहाँ पर हमारे कृष्ण लल्ला पैदा हुए थे। उत्तर प्रदेश में इलेक्शन है तो उत्तर प्रदेश में भी आप हाल देखिए कि तीर त्रिशूल तलवार मंदिर मस्जिद गायें गोबर गोबर पर ये लोग पॉलिटिक्स कर रहे हैं। आप देखिए कि किस तरह दलित समाज को फिर बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, दलितों को दलितों से लड़वाने की साजिश रची जा रही है। जैसे कि आपको मैंने बहुत सारे इंटरव्यूज़ में भी मैं बता चुकी हूँ कि उत्तर प्रदेश के जो उप मुख्यमंत्री है केशव प्रसाद मौर्य, वो चवन्नी चोर नेता, बदकिस्मती यह है कि दलित समाज से आता है और वो वहां पर पूरा का पूरा नफरती गेम प्लान कर रहा है। जिस तरह आप देखें अयोध्या में ram lala पे इन्होंने आज सोचा था कि हमने मंदिर बना दिया, मंदिर इन्होंने नहीं बनाया, मंदिर ना बीजेपी ने बनाया, मंदिर ना मोदी ने बनाया, मंदिर ना योगी ने बनाया। अगर मंदिर किसी ने बनाया है तो सुप्रीम कोर्ट ने बनाया और सुप्रीम कोर्ट ने अपने स्टेटमेंट में साफ कहा था कि यहाँ पर कोई भी ऐसे अवशेष नहीं मिलते कि यहाँ पर राम जी पैदा हुए थे, लेकिन क्योंकि आस्था का मामला है इसलिए यहाँ पर राम मंदिर बनाया जाएगा। यही फैसला आया था। तो राम मंदिर बनाने में ना मोदी ने कुछ खर्च करा, ना योगी ने कुछ खर्च करा, ना बीजेपी ने कुछ खर्च करा, ना आरएसएस वालों ने खर्च करा। ये तमाम श्रेय जो जाता है हमारी जुडिशरी को जाता है जिसने ये मंदिर बनवाया था। अब राम का नाम इन्होंने इतना बर्बाद कर दिया, राम का नाम इन्होंने इतना बदनाम कर दिया कि जो सिया राम एक भगवान की कैटेगरी में आते थे, आज उनको इन्होंने आतंकवाद का नारा बनाकर सर्कुलेट कर दिया है। जहां पर आप जय सिया राम या जय श्री राम का नारा सुनते हैं तो अलर्ट हो जाते हैं कि कोई ना कोई मरने वाला है, किसी की मॉब लिंचिंग होने वाली है। अब इन्होंने टाइप टू अपना दूसरा पत्ता निकाला, अब इन्होंने निकाला कृष्ण लल्ला का पत्ता। अब ये मथुरा पर पहुंच चुके कि जिस तरह हमने उत्पात मचाया था अयोध्या में, अब हम मथुरा में मुसलमानों की जिंदगी हराम करेंगे, मथुरा की जो मस्जिद है उनको शहीद करेंगे और वहां पर कहेंगे कि नहीं, यहाँ पर हमारे कृष्ण लल्ला पैदा हुए थे। क्योंकि फैंटा कोला बाबा का नाम खराब हो चुका है। फैंटा कोला बाबा उत्तर प्रदेश में इतना आतंक उतार चुका है कि उसका ग्राफ जीरो की तरफ जा रहा है। इसलिए फैंटा कोला बाबा और इनकी पूरी गुफाओं की मैनेजमेंट ने एक नाम जिसको ऊपर रखा है उसका नाम है केशव प्रसाद मौर्य। केशव प्रसाद मौर्य को नामालूम कुर्सी का लालच है। हालांकि वही लोग हैं, ये वही दलित समाज है जिनको कुर्सी नहीं स्टूल पर बिठाया जाता है। ये वही दलित समाज है जिनको मंदिर की चौखट तक पर हाथ नहीं रखने दिया जाता, मंदिर में घंटा बजाना तो बहुत दूर की बात है।
अब ये ट्विटर पर मंदिर खोलकर बैठा है, कह रहा है कि अब हम अयोध्या के बाद अब हम मथुरा को आज़ाद करेंगे, अब हम मथुरा की बारी लेकर आए, अब हम वहां पर मुसलमानों की मसाजिद को शहीद करेंगे, मुसलमानों को मारेंगे। कमाल की बात ये मथुरा की पॉपुलेशन में मात्र 17% मुसलमान पाए जाते हैं। और किस मुसलमान ने बोला कि मथुरा जो है कृष्ण लल्ला की गाठी नहीं है? किस मुसलमान ने बोला कि कृष्ण लल्ला जो है वो मथुरा के भगवान नहीं है? वो तो है, सबको पता है। और कमाल की बात है कि मथुरा के लोग भी ये बोल रहे हैं कि अब की बार अगर ये नफरती चिंटू मथुरा में आए तो दौड़ा दौड़ा कर मारा जाएगा, क्योंकि इनको सबसे इजी चुपका लगता है मुसलमान। तो जहां मुसलमान देखा ये बावले सांड की तरह मुसलमानों के पीछे लग जाते हैं, उनको मारने के लिए 180 तरह के प्लान ये कोऑर्डिनेट करते हैं। तो चाहे गुड़गांव हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, वहां पर इनको मुसलमानों को मारना। और क्योंकि इस वक्त मुस्लिम समाज बहुत तेजी से दलित समाज के साथ एक हो रहा है, इसलिए इनमें फूट डालने के लिए जिस मोहरे का इस्तेमाल करा गया, जिस प्यादे का इस्तेमाल करा करा गया, उस प्यादे का नाम है केशव प्रसाद मौर्य, जो उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर, उप मुख्यमंत्री भी है। चीफ मिनिस्टर से नीचे उप, उप, उप चीफ मिनिस्टर से नीचे उप मुख्यमंत्री भी है। सॉरी अटक जाती हूँ। और ये वही मुख्य उप मुख्यमंत्री है जिसने अभी किसानों का कत्ल करवाया था। आप याद करिए, लखीमपुर खीरी में ये जहाज लेकर उतर रहा था, हेलीकॉप्टर लेकर उतर रहा था और सब किसानों ने मना करा था नहीं उतरने देंगे। उसके बावजूद ये बेलगाम घोड़ा, ये नफरती चिंटू, ये नाम मात्र केशव प्रसाद मौर्य जो दलित समाज और ओबीसी समाज का रहनुमा समझ के आता है, उतरता है और वहां पर किसानों का कत्ले आम शुरू हो जाता है, पत्रकारों को मारा जाता है। ये नफरती चिंटू वही है जो एक साल पहले अपनी लुंगी संभाल संभाल कर चीख रहा था, चिल्ला रहा था, योगी को मुंह भर भर के गालियां दे रहा था कि मैं अलग हो रहा हूं, मेरे पास 150 एमएलए हैं, मैं योगी का साथ नहीं दूंगा, योगी मुझे अपने बराबर में नहीं बिठाता है, मुझे किसी फंक्शन में नहीं बुलाता है। ये वही नफरती चिंटू है जिसकी धोती या जिसके पजामे के नीचे एक साल पहले तक कोई जाफरानी चड्डी नहीं थी। अब इसके पास भगवा चड्डी आ गई, इसने भगवा चड्डी पहन ली है। भगवा चड्डी पहनते ये बावला दीवाना हो गया है और पूरे भारत का माहौल खराब करने के लिए उल्टे सीधे ट्वीट कर रहा है ताकि उत्तर प्रदेश में जो इलेक्शन है वहां पर ये मुसलमानों के खून से होली खेल सकें। वही हाल ये गुड़गांव में कर रहे हैं, क्योंकि गुड़गांव में किसकी सरकार है? खट्टर की, फट्टर की सरकार है और बिल्कुल फट्टर सरकार है। और वहां पर भी ये मुसलमानों को लगातार बैक टू बैक टारगेट कर रहे हैं। पूरे भारत में इन्होंने मुसलमानों की और दलितों की ऐसी की तैसी मार रखी है, मॉब लिंचिंग करते हैं। उसके बावजूद भी तमाम लोग चुपचाप देखते हैं कि हाँ भाई ये तो मुसलमान मर रहा है। लेकिन कमाल की बात ये देखिए कि मौलाना शहजाद जुमे की नमाज पढ़ाते हैं गुड़गांव में, बहुत आराम से पढ़ाते हैं और दुआ मांगते हैं और दुआ मांगते हुए कहते हैं या अल्लाह जिस सरजमीन को आज़ाद कराने के लिए हमारी नस्लों ने कुर्बानी दी, उस सरजमीन पे हमें सिजदा अदा करने की तौफीक अता फरमा। क्या जन्नाटेदार तमाचा था उन संगियों पर जो बराबर में खड़े हुए डीजे बजाकर मुसलमानों को बदनाम कर रहे थे। उन्होंने दुआ मांगी, या अल्लाह हिंदू मुसलमान में एकता फरमा, या अल्लाह हमें यहाँ पर रहने की, मिलजुल कर रहने की तौफीक अता फरमा। इतना ड्रामा हो गया, उसके बावजूद मौलाना शहजाद का पैमाना लबरेज नहीं हुआ, उनकी खुंदा पेशाने पर एक शिकन नहीं आई। वो आराम से आते हैं, उनको धक्का दिया जाता है, उसके बावजूद वो आराम से आते हैं, जुमे की नमाज पढ़ाते हैं, दुआ करवाते हैं और वहां से निकल जाते हैं। सवाल ये उठता है, ये कौन लोग हैं, इनको कौन कोऑर्डिनेट कर रहा है, ये कौन लोग हैं जो हमारे भारत का नाम बदनाम कर रहे हैं, ये कौन लोग हैं इस जाफरानी चिंटू जिन पर कोई लगामें कसने को तैयार नहीं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में इलेक्शन है और हर तरफ से इनको अपनी हार साफ नजर आ रही। उत्तर प्रदेश का सर्वे ये बता रहा है कि अगर उत्तर प्रदेश में इलेक्शन होता है तो ये सत्तर के पार भी नहीं जाएंगे, तीन सौ पार तो बहुत दूर की बात है। यही वजह है कि इन्होंने किसानों के बिल वापस लेने का एक ड्रामा करा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में पिचासी परसेंट किसान है और यही वजह है कि ये कहना है कि हमने कृषि कानून वापस ले लिया, क्योंकि उत्तर प्रदेश के गांवों में किसानों ने लगा दिए हैं बोर्ड कि कुत्ता और बीजेपी का नेता हमारे गांवों में मत घुसे। तो उत्तर प्रदेश की वजह से, उत्तर प्रदेश का माहौल खराब करने की वजह से तीन महीने पहले कृष्ण लल्ला को उठाकर ले आए और उनको झूले में झुलाकर अब ये मथुरा काशी पे पूरी की पूरी पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, उधर ये गुड़गांव में पॉलिटिक्स करना चाहते हैं। लेकिन मेरा भारत का जवान, मेरे भारत का नौजवान, मेरे भारत का किसान और मेरे भारत की तमाम कम्युनिटीज़ इस बात को समझ चुकी हैं कि ये सिर्फ नफरती चिंटू है। इस बार जो इलेक्शन होगा वो मुद्दों पर होगा। इन तमाम नफरती चिंटुओं को, इन आरएसएस वालों को गुफाओं का रास्ता बिल्कुल साफ दिखाया जाएगा, इन पे लात मार के भगाया जाएगा, क्योंकि इन लोगों को हमने चुना था। ये पाँच साल के लिए सरकारें बनाते हैं, ये हिटलर नहीं है, और अगर हिटलर की ये चाल चलेंगे तो इनको हिटलर की ही मौत नसीब होगी। तो उत्तर प्रदेश में इलेक्शन है, उत्तर प्रदेश के गयूर नौजवानों, अभी भी वक्त है, अभी भी संभल जाओ, एक हो जाओ और अपनी एक ऐसी ताकत बनाओ कि इन तमाम चड्डीधारियों को, इन नफरती चिंटुओं को सबक सिखाया जा सके। और वो सबक होगा आपके वोट का सही इस्तेमाल, के आप अपने वोट का कहाँ सही इस्तेमाल करते हैं, आप किस ऐसे बंदे को चुनते हैं जो वाकई आपके लिए, आपके विकास के लिए, आपकी एजुकेशन के लिए, आपकी बहनों के लिए काम करेगा। क्योंकि उत्तर प्रदेश इस वक्त विकास मांग रहा है। उत्तर प्रदेश की हालत खस्ता कर दी है, उत्तर प्रदेश को ठोकतंत्र राज बनाकर इस फैंटाकोला बाबा ने छोड़ दिया है। उत्तर प्रदेश में एक आतंकवाद चल रहा है, जो भी उत्तर प्रदेश में इंसाफ की बात करता है उसको टपका दिया जाता है, मरवा दिया जाता है, एनकाउंटर कर दिया जाता है या जेलों में ठूस दिया जाता है। तो तीन महीने बाद जो इलेक्शन है, उत्तर प्रदेश के लोगों इनको मजा चखा। और किसानों ने जो एक काम करा है कि पूरे एक साल तक ये जो बैठे रहे काले कानून के खिलाफ, इन्होंने बीजेपी की चिता को मुख अग्नि दी है। और यही किसान मेरे भारत का किसान और मेरे भारत का जवान जो हमारी सरहदों पर हिफाजत करता है, जो किसानों का बेटा होता है, वही इस बीजेपी उर्फ आरएसएस की सरकार को मजा चखाएगा और इनको ऐसे उखाड़ के फेंकेगा, इस कमल को ऐसे कीचड़ में घुसाएगा कि दोबारा खिलने नहीं देगा। लेकिन उन तमाम लोगों पे आप को सपोर्ट करना होगा, आपको उन पर यकीन करना होगा, क्योंकि अगर जो लोग उत्तर प्रदेश में रहते हैं, आपको अपने वोट का और अपने नेता का सही चयन करना होगा। यही एक आखिरी रास्ता है कि अगर आपने उत्तर प्रदेश में इनको लात मार दी, इन गुफाओं की औलादों को, इन मठ की नाजायज़ औलादों को अगर आपने मठों का रास्ता दिखा दिया तो सन 2024 आपसे ज़्यादा दूर नहीं है। बेशक भारत पूरा बर्बाद हो गया, बेशक पूरे भारत को बेच खाया ये चाय वाला चौकीदार, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे पास उम्मीदें हैं, हमें अपने ऊपर यकीन है कि हम फिर भारत को वही सोने की चिड़िया बनाएंगे, हम उसी भारत में फिर दोबारा वापस आएंगे जहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एक ही थाल में बैठकर खाना खाते थे, जहां कोई मजहब नहीं था, जहां आस्था का मामला था, जहां भारत पे हम यकीन करते थे, हम संविधान पे यकीन करते थे, हम भारत माता पे यकीन करते थे, जहां मजहब को लेके कोई लड़ाई नहीं होती थी। लाइव अच्छा लगता है तो उसको आगे शेयर करिए और मेरी आवाज़ को दूर दूर तक बुलंद करिए और दुआ करिए मैं इसी तरह आपके लिए हक की आवाज़ उठाती रहूँ। लाइव अच्छा लगता है तो बहुत अच्छी बात, बुरा लगता है तो सबसे हाथ जोड़कर माफ़ी। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।